इस वीडियो में हम बात करेंगे मेजर लीग शोकर लीग के मैच के वारा में जो गाइस खला जाए यहां से FC डलाश और New England Revolution के बीच में होने वाले इस मैच के वारा में तो गाइस इस वीडियो में इंदून टीमों रीसेंट फोरम और इंदून टीमों प्लेयर के बात करेंगे कौन से प्लेयर ने कितना गोल किये हैं और कितना असिस्ट किये हैं और गाइस बात करेंगे जब यह दून टीम आपस में खेलती हैं तो क्या रहता है इन दून टीमों का हैट वर रिकोर्ड और गैज वो कौन से प्लियर हैं जो कंसिस्टेन गोल करता है इन दून टीमों की तरप से और कुछ ऐसे इंपोर्टेंट प्लियर्स के बाराम बात करेंगे जिनका ड्रीम लोन पर काफी लो सलक्षन रहीगा और उन्हां आप अपनी समोल लिग टीम में कैप्टन पलस वाइस कैप्टन बना सकते हो वीडियो कंप्लीट देखनेक बाद और प्लियर का कंप्लीट रिको पर वहीं पर बात करते हैं जो निजली सतर की टीम है तो गईज अब बात करते हैं जो निव इंगलेंड है इसका जो परफोर्मेंस से इस ग्रूप में वो क्या रहता है तो गईज इसने फस्ट पर अभी तक अपनी पोजिशन कायम रखी है और इसने 10 मैच खिले हैं इस ली 17 गोल सकोर करना आप मान सकते हो जो इसका अटेक है परती एक मैच में 1.7 गोल पर मैच सकोर करना का एवरेज रखता है वहीं पर बात करें इसने 10 मैच में 11 गोल डिफेंसिव आज कंसीड की है तो इसका जो डिफेंस है परती एक मैच में 1.1 गोल पर मैच सकोर कंसीड करना क एरेज रखता है अटेकिंग वाइज ये टीम परती एक मैच में कम से कम वन गोल पर मैच सकोर करती है और कभी कभी तो ये टीम एक हलकी टीम के सामने दो गोल पर मैच सकोर भी कर देती है लेकिन ये टीम डिफेंसिवा जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती है बहतर टीम के सामने परती एक मैच में एक गोल कंसीड करना का एरेज निकल कर आता है अब गाइस बात करते हैं जो शेकिन टीम है जो उसका परफोमेंस है उसका बारे में तो गाइस यहां से एपसी डलाश है इसने इस लीग में 13 पोजिशन हासिल कर रहा है और इसने 9 मैंच केले और एक ही मैच इस टीम ने विन कियाँ बल्कि 4 मैंच ड्रोी कियाँ और 4 मैंच इस्ट्रीम ने लॉस कियी है और 9 गोल सकोर के हैं और 14 मैंच इस टीम में डिफैंसी वाच कंसीड किया है तो इसका जो defense है परती एक match में 1.5 goal per match score consider करना का average रखता है Attacking wise ये team फिलहाल की time पर परती एक match में 1 goal per match score करना का average से goal कर रही है लेकिन कभी-कभी तो ये team परती एक match में goal भी score नहीं कर पाती है लेकिन defensive wise ये team कहीं है कि परती एक match में 1 goal per match score consider करती है और कभी-कभी तो एक 32 टीम को सामनी टीम दो गूर्ट पर मैस सकोर भी कंसीड कर देती है तो गैस अब बात आते है कि किस टीम को हम अपनी ड्रीम लोंग टीम में एक फैर्वरेट टीम मानने है इन दून टीमों में से तो गैस मैं फिले हाल के यहाँ से निव इंग्लेंड रेवलोशन को एक फैर्वरेट टीम मानने के चलता हूँ क्यों क्योंकि इसका जो पर्फोमेंस है वो काफी अटेकिंग रहा है और डिफैंसी वाइस तो यह टीम जल्दी से गोल कंसीड करती नहीं तो इसलिए मैं यहाँ से एक निव इंग्लेंड के फैर्वरेट टीम मानते हुए चलता हूँ लेकिन बात करेंगे जब यह दून टीमों आपस में हैट टो हैट मैचेस खेलती है तो क्या पर्फोमेंस रहता है इन दून टीमों का हैट टो हैट मैचेस के बारे में तो गाइस इन दून टीमों के बीच में सिर्फ पांच हैट टो हैट मैचेस हुए है जिन मैचेस है एपसी डलास ने तीन मैच विन किया है और दो मैच ड्रो खेले है लेकिन टू गोल पर मैच सकोर किया है और जीरो पैंट टू गोल पर मैच सकोर कंशीड किया है एपसी डल करना का एवरेज रखते हैं अटेकिंग वाइस एपसी डलास गोल सकोर भी करते हैं लेकिन डिफैंसी वाज कहने के गोल कंसीड भी करना का एवरेज लिकल कर आता है अब गाइस बात करें जो पिछला मैच इन दोन टीमों वीच में हुआ था यहां से वन वन का ड्रो देखनों मिला दोनों टीमों को तरफ सक अटेकिंग वाइस गोल भी हुआ और डिफैंसी वाज गोल कंसीड भी किये गए लेकिन उससे पिछल मुकावल फिर यहां से एपसी डलास ने वन जीरो से विन और फिर यहां से इन दोन टीमों बीच में एक मैच और ड्रो हुआ वो टू- मतलब दोनों टीमों टीमों डिफैंसी वाज गोल कंसीड भी है लेकिन उससे पिछल मुकावल फिर यहां से टू-बन से एपसी डलास ने विन किया और फिर यहां से फोल-टू से एपसी डलास ने अगेन विन किया लेकिन अगर देखा जाए तो यहां से जो एपसी डलास का head to head performance है वो काफी बहतरी ने लेकिन जो इसका performance recent का coding है वो बिल्कुल ना के बराबर है तो guys यहाँ से ऐसा भी हो सकता है कि कल यह पर्षो हमने एक match खेला था जिसमें Minnesota United एक favorite team थी और लेकिन head to head में उस team का performance अच्छा नहीं था उस team के सामने लेकिन कौन team win की जिसका head to head performance अच्छा था आपको बैक फायर भी करके दे सकते यहाँ से एपसी डलाज तो Grand League में आप इसे जरूर एक favorite team मानके चलना अब बात करते हैं जो इन दोन टीमों recent form उसका according क्या performance चल रहा फिर हलके time पर इन दोन टीमों का तो एक बार नजर डालते हैं recent form का according तो guys recently एपसी डलाज ने 6 मैच खेले हैं जिन मैच से अभी तक इस team ने एक भी मैच win नहीं किया बलकि 3 मैच draw जरूर खेले और 3 मैच loss भी किये हैं और 0.7 गोल पर मैच सकोर किया है और दो मैच मेच में एक ही गोल सकोर करने का average है इस team का लेकिन attacking वाज ये team फिल हलके time पर कहने के परते एक मैच मेच में 1 या 2 गोल पर मैच सकोर कंसीड भी कर देती है अब बात करें जो पिछला मैच एपसी डलाज लोस एंजलेस के सामने 2-0 सा लोस करका और यहां से पता चलता कि ये team जब match को win करती है मतलब जब match को draw खेलती है तो ये attacking wise और defensive wise goal शकोल भी करती है लेकिन अगर ये match loss करती है तो यहाँ से जो इसका performance रहता वो attacking wise काम्याब नहीं रहता तो आप मान सकते हूँ जो इस FC Dallas का recent forum है वो बिलकुल मतलब आप मान सकते हूँ काफी down है तो इसलिए मैं इसको favorite team नहीं मानते है लेकिन अब बात करते हैं जो new England का recent forum उसका बारा में तो guys new England ने recently 6 match के रहे हैं जिन मैंसे 5 match तो win भी की हैं और एक ही match श्टीम ने draw खेला बलकि loss तो भी तक किया ही नहीं फिर recent के मुकतावी लेकिन 2 goal per match सकोर किया है और 1 goal per match सकोर कंसीड किया attacking वाइस ये team फिरहाल के time पर recently 2 goal per match सकोर कर रहे है और defensive जिए कहने कहीं एक बहतर team के सामने 1 goal per match सकोर भी कंसीड कर देती है अब बात करें जो पिछला match मतलब new England, New York के सामने 3-2 से match को win कर रहे है उसे पिछल मुकावला फिर यहां से New England ने नी योर्क सिटी के सामने 3-2 से win किया लेकिन उसे पिछल मुकावला Cincinnati के सामने इस team ने 1-0 से win किया उसे पिछल मुकावला 3-1 से win किया और फिर यहां से 1-0 से win भी किया और 1-1 से draw भी खिला है, तो guys इसने recently 3 match high goal score किया है, लेकिन जब इस team ने high goal किया ने तो उसमें इसने goal concede भी किया है, लेकिन जो इस team ने match low scoring with win किया है, उस match में इस team ने with clean cheat के साथ match को win किया है, और एक match इस team ने attacking वाज प्लस defensive वाज goal score भी किय तो यहां से एक match ड्रो भी खिला इसने जो इसका recent form वो काफी अप है आप मान सकते हो as compared to एपसी डलास लेकिन एपसी डलास का जो हैटवर्ड परफॉमेंस है वो उसकी फैवर में जाता है लेकिन अब बात आते इस match का सकोडलान परडिक्शन क्या हो सकता हमारी शमोल लिग टीम बनाने के लिए ड्रीम 11 पर तो गईस सबसे पहला हमने इंदून टीमों की पॉइंस टेबल देखी फिर इंदून टीमों का हैटवर्ड मैचेस देखे और फिर इंदून टीमों को रीसेंड फोरम देखी तो क्या चीज निकल कर आती है हमारी समोल लिग टीम बनाने के लिए इस मैच के जो परडिक्शन है उसके बारे में तो गईस पॉइंस टेबल का कोर्डिंग तो जो निव इंग्लेंड इस गुरूप में फ़स्ट पोजिशन पर है और अटेकिंग वाज परती एक मैच में कम से कम वन गोल सकोर करती है और डिफ़ेंस वाज तो जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती है बहतर टेम के सामने ही गोल कंसीड करती है लेकिन हेट्ट टोड में यहाँ से FC Dallas परती एक मैच में दो गोल सकोर करती है इस टेम के सामने लेकिन एक गोल कंसीड भी कर देती है और recent forum का कोर्डिंग तो यह है कि FC Dallas परती एक मैच में गोल भी सकोर नहीं कर रही बलकि दो मैच में एक ही गोल सकोर करती है तो मतलब इसका जो अटेक है वो जीरो और defensive वाज परती है मैच में कहीं नहीं कहीं वन गोल पर मैच सकोर जरूर कंसीड कर रही है तो attacking wise फिलहाल के time पर जो FC Dallas का performance से done है मतलब down है और जो यहां से recent के मुताबिक New England वो काफी up है point stable का according अप है लेकिन एक जिगे है जहां पर New England इस team के सामने loss करती है वो है head to head matches उस match का अगर दब दबा रहा इस team को पर तो इस match को अभी result कुछ ऐसे unexpected देखनों को मिल सकता है लेकिन अगर expected match गया तो इतना मैं बोल रहा हूं कि इस match में आराम से easily with point difference से इस match को win भी करेंगे अब बात करते हैं समोल लिग team बनाने के लिए क्या prediction है हमारी इस match में हमारी dream alone को team के लिए तो गैस मुझे लगता है कि इस match में जो एपसी मतलब एपसी डिलाज को जो recent form उसका according की एक goal कर सकते है क्योंकि यह match इसी के home ground में है और दो गोल यहां से new England कर सकते है क्योंकि जो इसका performance है वो काफ़ी up है तो इसलिए यहां से इस match का scoreland prediction 1-2 का रखा है और 1-2 के prediction का नुसार जो इस match में समोल लिग टीम रहे हैं dream alone पर वो बनाने वाले हैं dream alone पर लेकिन उससे पहला बात करते हैं इन दून टीमों के players के बारे में कि कौन इस player ना कितना goal और कितना assist की है तो सबस पर नज़र डालेंगे FC Dallas के players के बारे में फिर गाइस बात करेंगे New England के जो players हैं उनके बारे में कौन इस player ना कितना goal और कितना assist की है तो सबस उपर नज़र डालें FC Dallas के players के बारे में उससे पहले है अगर आप बिलकुल नहीं हो और आपना भी तक हमार टेलिग्राम चनल को join नहीं किया तो इसी व सर्च में हमारे चलिग्राम चनल जोइन करना तो लिंक के जरीए ही जोइन करना वरना मत करना अब बात करते हैं सिदह मुद्दे की प्लियर वाइज की कौन्स प्लियर ने कितना goal और कितना assist के हैं तो सबस पर नज़र डालते हैं FC Dallas के players के बारे में मत करना को मतलब यह है कि कि आपने सर्च करकर नहीं जोइन कर सकते हैं प्लियर वाइज की कोन इस प्लियर ने कितना goal और कितना एसिस्ट के नज़र डालते हैं FC Dallas criticized players के बारे में में एपसिडर लाक्स की टीम तरफ जो हाइस्ट गोल डिगर रिकार्डो पैपी जिसने दो गोल के हैं इस टीम के तरफ से और पिछले सीजन भी इसने तीन मैच में चार गोल सकोर किये थे तो एक इंपोर्टेंट पिलियर रहेगा एक बिल्कुल यंग पिलियर 2003 का इसका मतलब ड टीम किया यहांसे पता चलता कि यह इस टीम के तरफ से फर्स चोंश डेकर लेकिन याद रहे पिछले सेजन में ये इस टीम के तरफ से हाइस्ट गोल टेकर था तो आप इसने ग्रांडौ điềuकर में कैप्टन प्लसओ वैस कैप्टन में दे सकते अब बात करते हैं बाकी कापक साम सारे प्लेयर्स का रिकोर्ड आप सिक्रीन सोट ले रहे हैं खुद की टीम बनाने में इन प्लेयर्स का रिकोर्ड आपके लिए किफायत रहेगा ये बहतर से बहतर से मोलिक परस गिरांडली टीम बनाने के लिए अब बात करते हैं इस टीम त इस्टीम में अभी तक इसी नहीं मैंच में सिर्फ एक ही गोल किया और एक एक ऊस्ट कहों कि अपहस कर सकता है अकोस्टा पेल जो में आप शीड़ने मैंने मैंच कि अच्छा प्राइंगल ले ले लेолотा अब बात नहीं से झाे लाट कौन्श कौं प्लेर की नहीं कितना इतना असिस्ट के हैं तो सस पर नजर डालते हैं New England के प्रेयर्ष का बारे में तो गैस New England की टीम तरफ से प्राइल टाइम पर हाइस गोल्टेकर अडम बुक्षा जिसने चार गोल की हैं ये एक इंपोर्टेंट प्राइव रहे हैं फिलहां के टाइम पर ये इस टीम तरफ हाईए्ट गोल तेगर था तो इसे ना आपने टीम केर्टन पलस वाइस केप्टन की सबसे बेश्ट चौइस रहे आप इन दोनों में किसी एक को captain plus vice captain देश सकते हो और बात करते हैं थ़र्ड highest goalkeeper टेजोन जिसने दो goal की फिलहल के टाइम पर टील, बुन, बुरी जिसने पिछले सेजन ये इस team तरफ से highest goal टेगर थे लेकिन फिलहल के टाइम पर इसने 9 match में मतलब 10 मैच में इसने एक ही गोल किया तो पर्फोमेंस इसका काफ़ी डाउन है और बाके काप सामने हैं सारा प्लेयर्स का रिकोर्डा आप से क्रिंसोर्ट ले लेना और यहां से जो गिल है कारलेस गिल पिछले सीजन ये इस टीम तरफ से हाइस्ट गोल टेकर था फिलहाल का टाइम पर ये इस टीम तरफ से फास्ट चोइस पैनल टेकर भी तो इसने एक गोल पैनल टेम किया तो यहां से पता चलता कि एक इमपोर्टन प्लियर रहने वाला है आपको अपने ड्री मिलोंगे टीम में जिन प्लियर्स को में टिक किया हुआ इनको तो आप पिकर के चलना ये चलना अब बात करते हैं असिस्ट के मामले में इस टीम तरफ से कौन से प्लियर निकल कर आते हैं तो एक बार नज़र डालेंगे तो गईज असिस्ट के मामले में यहां से कारलेस गिल्ड जो कि इस टीम तरफ से फिल्हाल के टाइम पर भी हाइस्ट को असिस्ट करें साथ असिस्ट कर चुगा तो एक इंपोर्टन प्लियर है लेकिन सलक्षन वेरी लेस्ट वो बोलते हैं कि 7% चैप्टन वाई मतलब वाई 7% प्लियर कैपटन यह वही वजह क्योंकि बहुत ऐसे प्लियर होते हैं हमारी वीडियो में और जिनके बार हम आपके लिए डेपली बताते हैं लेकिन कैप्टन बनाना ने बनाना वो आपके उपर रहे था क्योंकि अगर आपके प्रडिक्शन को अच्छी तरह से अनलाइज करोगे ने तो इतना मैं कंफरम बोल रहा हूं कि परतियक मैंच में आपने इजी ली ग्रांड ल जिसने दो अशिस्ट निकाले और बाग एक आप सारी प्लेस का रिकोर्ड आप स्क्रीन सोट ले लेने याद रहे है गुष्टाव वो पिछली सेजिन के तरफ मतलब सेकेंड हाइस गोल टेकर था और यहां से कारल गिल एक इंपोर्टेंट फिलेर है और बागी कि यहां सार प्लेस का रिकोर्ड आप स्क्रीन सोट ले लेने इंपोर्टेंट प्लेयर के बारे मैंने टिक किया हुआ है आप पिक करके चलने ना अब बात करते हैं इस मैच में जो हमार समोल लिग टीम है वन टू की पर डिशन का अनुसार क्या रहना वाली है ड्रीम इलों पर तो एक ब आपको जॉइन करना क्यों कि अगर आप सर्च करके जॉइन करोगे ने तो भाई यह पहले तो दिखाई देगा आपको साड़ नो होजार प्लस का सरीबर जो कि हमारा है नहीं इससे ता आपको बचना ही बचना हमारा चैनल है जिसमें आपको सुबह तक सायद 8000 भी हो जाए तो यहां पर आपको जो परतैक पोस्ट रहेता है जो हमारा चैनल की उस-पर Кंण नोस के यहां पर पर कम शॉष प्लेयर चैनल के जैसी यह पोजिशन थी और इसमें कौन चैनल को फोजिशन देखे था वह आपको पोजिशन वाई रहेते हैं तो आप यहां से भी देख सकत हो इसी का कोंटिंग हम जो लाइन अप इस मैच के रही वह भी आपको टेलिग्राम चलिए पर डाल देंगे याद रहें इस मैच का सकोर लेंड परडिक्शन हमार वन टू को रहा है और वन टू के परडिक्शन का नुसार इस मैच जो समोली टीम है वह देखने वाले हैं ड्री परफ़मस किया है रिकार्ड पैपी को रखके चलाएं क्योंकि काफी यंग पिलीर है और काफी अच्छा परफ़मस करें थीन मैच मिशने चार गोल मतलब 2 गोल और एक असिस्ट निकाला तो इक इंपोर्टेंट और पिछले सीजन भी इसने 4 मैच मिशन तीन गोल और एक अ तो क्यों selection very less है, selection पर जाओगे तो team नहीं बना पाओगे, भाया selection माइन बहुत रखती है, तो इसलिए मैं बोला है कि जो record का code जो अगर आप team बनाओगे तो otherwise win करोगे, यही तो होता difference करो, भाय difference करो, क्या difference करें, वो ही करो जो player की quality कहती है, अब ऐसा नहीं selection percentage पर आप जाओ, फिर आप सबसे नीचले सतर player को लाओ, कि भाया यह तो सबसे कम selection है, इसको team differential रहेगा, ऐसा नहीं है, एनलाइज करो, उसका record देखो, उसका status देखो, उसका क्या performance रहता है, कि team एक point देगा यह नहीं देगा, interception करेगा यह नहीं करेगा, मतलब goal का chance है यह नहीं इस player का अंद मुझे believe हो जाता कि हाँ, यह बंदा goal करेगा, बंदा believe ऐसा हो जाता कि उसको खुद नहीं पता होता कि मैं goal करूँ हूँ, लेकिन हाँ मैं पता होता कि यह goal करेगा, captain तभी तो बना देते हैं उसको, बाकि जो आपके लिए team रहेगी, इस match के recording वो आपको telegram channel में जाएगी, link वीडियो को description सब सुपर वाल comment से आप telegram channel को join कर सकते हो, अगर आपको यहाँ से किसी defender को captain plus vice captain देना, तो यहाँ से जो एक आपको जोनस देखनों को मिल रहा है, इसे captain plus vice captain देखना तो low scoring match में, लेकिन line up का आने के बाद हम आपको clear कर देंगा कि इस match में जो team में चंजी होगी वो line up का आने के बाद मिलेगी, thank you very much, अगर आपको वास्तों में वीडियो पसंद आई है, तो वीडियो को like भी करना, अगर नहीं भी पसंद आई, तो एक YouTube ना option दिया, dislike का, उसको भी दबा सकते हो, लेकिन पसंद ना आने को बज़े पर, अगर आपको पसंद आई, तो वा schedule नहीं डालता है, schedule क्योंकि हम उस मेंच की वीडियो डाल देते हैं, दो आवर्स पहले, तो इतना time होता कि दो वार उस वार पहले आप टेलिग्राम चैनल को, मतलब team share कर सकते हो, और इसलिए मैं आपस बोला कि, चैनल को subscribe करें, ताकि आपके पास जो हमारा schedule रहता है, मतलब की team आने वाली है, thank you very much, video complete देखने लिए वैसे भी काफी बात हो चुगी है, तो thank you, तो आपको ये चीज पसंद आई होगी, नहीं भी पसंद आई है, तो माफ करना, thank you very much